आज की हमारी रेसिपी है vrat की रेसिपी, sabudana के appe. बहुत ही कम घी तेल में बनने वाले और बहुत ही टेस्टी लगते हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने डेढ़ सौ ग्राम करीब, या आप समझ लीजिए एक कप करीब साबूदाना को छः घंटे पहले भिगो दिया था। ये देखिए पानी सारा निकाल दिया था, बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं ये। इसी तरह से आपको भी कर लेने हैं। इसके साथ ही मैं ले रही हूँ तीन आलू, इसे मैंने कद्दूकस कर लिया था उबालने के बाद। अब मैं एक बड़ा मिक्सिंग बाउल ले लेती हूँ, इसमें ये भीगे हुए साबूदाने सारे डाल लूँगी। बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं साबूदाने, आप छः घंटे पहले भिगो दीजिए। इसके साथ ही जो आलू कद्दूकस करके रखे थे उनको मैं डाल दूँगी। ये सारे ठंडे हो गए हैं आलू अच्छी तरह से। और ये मैंने मूंगफली लिए, इसे भून कर दरदरा पीस लिया। आप चाहे तो अच्छी तरह से बारीक भी पीस सकते हैं। ये दो बड़े चम्मच के करीब ली है मैंने, इसे भी डाल देंगे। इसके साथ में डलेगा हरी मिर्च बारीक कटी हुई, साथ में जाएगा सेंधा नमक। ये मैं थोड़ा ज़्यादा ही ले रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अनुसार लीजिए। और साथ में जाएगा एक पूरा नींबू का रस। ये ऑप्शनल है, आपकी मर्ज़ी है। मैं हरा धनिया नहीं डाल रही हूँ इसमें, क्योंकि मैं vrat में sawan में हरा धनिया अवॉइड करती हूँ। और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मैं इसे हाथों की सहायता से मिक्स करूँगी जिससे ये सारी चीज़ें एक दूसरे में अच्छी तरह से मिल जाएं। ये देखिए सारा मिक्स हो गया है अच्छी तरह से। अब मैं इसकी छोटी-छोटी बॉल्स बना लूँगी। देखिए जिस तरह से लड्डू बनाते हैं आसानी से बन जाएगा। अगर ज़्यादा चिपके तो आप थोड़ा सा तेल हाथों में लगा सकते हैं। ये लीजिए, ये बनकर रेडी हो गया है। इसी तरह से मैं सारे बनाकर रेडी कर लूँगी। आप चाहें तो थोड़े छोटे बना सकते हैं, थोड़े बड़े बना सकते हैं, ये आपकी मर्ज़ी पर डिपेंड करता है। आप इसी बैटर को डीप फ्राई भी कर सकते हैं वड़े बनाकर। मैं थोड़ा हेल्दी ऑप्शन लेकर आई हूँ। ये लीजिए, ये सारे बनकर रेडी हो गए हैं। अब हम इनको सेकते हैं। इसके लिए मैंने appe पैन को हल्का सा देसी घी से ग्रीस कर लिया है। आप तेल से भी ग्रीस कर सकते हैं। मैंने थोड़ा-थोड़ा ज़्यादा ही डाल दिया है तेल, आप और कम डाल सकते हैं। अच्छी तरह से ये सिक जाएंगे, कोई दिक्कत इसमें नहीं होगी, बस थोड़ा सा टाइम बस लगेगा। ये लीजिए, ये ग्रीस हो गया है अच्छे से। अब जो हमने बॉल्स बनाकर रखी थी उनको इनमें प्लेस कर देंगे। डेढ़ सौ ग्राम साबूदाना से, मतलब एक कप साबूदाना से ये मेरे दस appe बनकर रेडी हो गए हैं। अब इन्हें हल्का हल्का पलटते जाएंगे।
थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का आप इसे पलटते जाएं। आँच को आपको धीमा ही रखना है, वरना ये अंदर से सिकेंगे नहीं और बाहर से ही पक जाएंगे। ये देखिए थोड़ा थोड़ा रेडिश होने लगे हैं ये। ये इस तरह से पलट पलट कर हम सारे अप्पे सेक लेंगे। आप चाहें तो ऊपर से भी थोड़ा सा ऑयल या घी ग्रीस कर सकते हैं। ये लीजिए, इस तरह से पलट पलट के, ये अभी पलट नहीं रहा था, अब धीरे से पलट गया है, हल्का सा सिक गया होगा क्योंकि। ये देखिए कितना बढ़िया कलर इसमें आया है। इसी तरह से हमें सारे अप्पे सेक कर रेडी कर लेने हैं। बहुत ही अच्छे से सिक गए हैं ये। मैंने आँच को थोड़ा मीडियम कर दिया है अब। पहले शुरुआत में मैंने इन्हें धीमी आंच पर सेका था। ये हमारे बिल्कुल हेल्दी ऑप्शन के साथ साबूदाना के वड़े रेडी हो गए हैं। आप अपने अकॉर्डिंग इन्हें सेक सकते हैं, थोड़ा हल्का भी सेक सकते हैं, थोड़ा ज़्यादा भी सेक सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है। ज़्यादा डीप फ्राई करने की भी ज़रूरत हमें नहीं पड़ी। ये लीजिए, हमारा हेल्दी वाला फलाहार रेडी है। आप इसे बनाइए और ज़रूर बताइए आपको कैसे लगे। Bye bye.